Hello guys, my name is Vikram, welcomes you to strive for progress आज से हम स्टार्ड करेंगे science और हमारा first topic है electric current चलिए स्टार्ड करते हैं सबसे पहले आपको यहां पे definition पता होने चाहिए इसकी In any electric circuit, the amount of charge passed from a point per unit time is called electric current कैसे ही, कि अगर हमारे पास कोई electric circuit है वो आपको बता है कि हमारे पास अगर कैसे बनाते हैं lower classes में अगर हमारे पास क्या है, एक electric conducting wire है अगर मैंने उसको एक battery से attach कर दिया यहां पे positive or negative यह हमारी क्या होगी battery होगी और यह हमारी क्या है, conducting wire है, यह हमारा conductor है तो यह हमारा क्या बन जाएगा, एक electric circuit बन जाएगा तो इसमें अगर किसी point से, यह हमारा point हो गया यहां से कितना charge flow कर ला है, per unit time वो हमारा क्या होगा, electric current होगा तो I is equal to क्या हैगा, Q by T Q का मतलब यहां पे क्या है, charge है जो कि इस point से flow कर ला है और T हमारा time है, per unit time, कितना flow कर लेगा, वो हमारा current होगा अब यहां पे होता क्या है, Q is equal to क्या आएगा basically यहां पे flow कर कौन रहा है कौन flow कर रहा है, electron ही तो flow कर रही है कैसे, किसी भी conductor में क्या होगे atoms होगे, atoms होगे तो free electron होगे, जो कि wire में क्या होगे free होगे, यहां पे electron होगा और यहां पे electron होगा और electron के उपर आपको पता है क्या होता है, negative charge होता है तो यहां पे अगर negative charge है और हमारे battery के उपर क्या है यहां पे इस side में positive है तो positive negative को क्या करेगा attract करेगा और यहां से electron इस side में flow करेंगे और यहां से current flow करने लग जाएगा तो यहां पर basically electron ही तो flow करने ही तो यहां पर charge आईगा कौन सा कि इस point से कितने electron यहां से pass कर रही है पारियने time वो हमारा क्या होगा current होगा मैंने consider कर लिया कि यहां से जो electron flow करने हैं वो 5 flow कर रही है यहां मैंने मान लिया 10 flow कर रही है तो मानने से तो कुछ होता नहीं तो हमें कोईने कोई number लेना पड़ेगा number कैसे जैसकि x y ऐसा कुछ मानते हो आप math में वैसी मैंने consider कर लिया कि n electron जो है वो flow कर रही है इस point से अब अगर q is equal to only n होगा तो उसका कोई मतलब नही है tq is equal to 5 क्या मतलब होगा e के उपर कुछ charge भी तो है e के उपर क्या inactive charge है तो कुछ charge भी तो होगा वो भी तो multiply होगा फिरी तो total charge है q उपर हखा total charge है e जो होता है challenge होता है 1.6 into 10 minus 19 CULM ये क्या होता है और इसकी value क्या है electron की उपर 1.6 into 10-19 यह हमारा एक electron की उपर है हमारे पास कितने electron flow कर रहे है n electron n into me क्या आएगा e charge आएगा तो हमारा total क्या आजाएगा charge आजाएगा q is equal to n e और हमारा जो formula है वो modify कैसे हो जाएगा i is equal to q की जगे क्या put कर दो n e by t यह हमारा क्या आगया second formula आगया अब इसके क्या होता है कि ज़रूरी नहीं है कि आपको जो current है वो ampere में दिया हो आप बलोगे ampere क्या आएगा ampere होता है i का unit कैसे आया i is equal to हमारे पास क्या होता है q by t और q हमारा क्या है total charge charge का unit क्या है column तो total वाले का भी क्या होगा unit तो same ही होगा ना unit इसका क्या होगा column क्यूंकि क्यूंकिन क्यूंकर एक minute में तो बहुत सारा current flow कर जाएगा तो हम छोटी जो quantity है वो लेकी चलते है इसका second लेकी चलेंगी तो टाइम का इरूट हमने क्या ले लिए है सेकेंड तो यह किस की कुर होता है एंपियर की कुर होता है यह तो हमारा जो इरूट है करंट का वो क्या होता है एंपियर तो मैं क्या बोला था कि जरूरी है कि आपको करंट एंपियर में दिया हूँ आपको ये milli ampere में भी दे सकता है और micro ampere में भी दे सकता है तो अगर आपके पास milli ampere आजाए तो उसको आपने कुछ नहीं करना 10-3 कर देना है तो वो क्या हो जाएगा milli ampere और अगर आपके पास micro दिया हुआ है तो 10 का minus 6 कर दोगे तो वो micro ampere में convert हो साएगा ये आपको पता लग गया अब इसमें एक ये पूछ लेता है आपसे कि 1 ampere की definition क्या होगी तो 1 ampere का मतलब कुछ नहीं है simply 1 ampere का मतलब है कि I is equal to 1 क्योंकि ampere तो इसका यूर्ट ही है तो I is equal to 1 कैसे 1 आएगा हमें पता है कि I का formula तो क्या है Q by T तो I 1 कब आएगा जब हमारा Q भी 1 होगा और time भी 1 होगा तो मतलब हमारा क्या है अगर हमारे पास किसी की circuit में एक पुलाम चार्ज एक सेकेंड में पास कर रहा है तो जो grunt होगा वो कितना होगा 1 ampere होगा तो यह इसकी definition बन गी है तो definition क्या बनी If in a circuit one column charge passes through a point per second then current in the circuit will be one ampere तो यह इसकी definition बन चुकी है तो simply था यह आपको पूछ लिया जाता है और अगर इसमें एक यह है कि हमां हमें कैसे पता लगिया कि कितना current फ्रोगर रहे हमने तो यह formula बता दिया तो कोई ना कोई हमें किया चाहिए कुछ apparatus बगरा भी तो चाहिए तो यहां पे जो use होता है इसको measure करने के लिए वो हमारा होता है emitter crunt को measure करता है हमारा कॉन करता है emitter measure करता है जिसको मैंने जो कहां पे लगता है circuit में series में लगता है series का मतलब कि है कि यहाँ पर अगर जैसे यह wire जा रही है तो wire की यहाँ पर ही लगजाएगा ऐसे नहीं है कि कि इस की उपर यहाँ पर अलग से रगाना पड़ेगा इसको पैलर में लगाना पड़ेगा यह दोनों के उखिलाइन से एक दूसरे के पैलर होगी तो पैलर में यह नहीं लगता पैलर में लगता है आपका गोट मिटर जो कि आगी आएगा यह हमारा लगता है series में तो series में मैंने emitter लगा दिया यहाँ पे plus minus है तो यहाँ पे plus और minus लगा दो यह हमारा क्या है emitter है जो कि current की value measure करेगा next इसकी उपर एक numerical आगता है जो कि मैं आपको अभी करवाने वाला हूँ question हमारा यह है कि find the number of electrons in one column of charge तो हमने क्या find करना है number of electrons जो हमने n value consider की थी उसकी value निकालनी है और हमें total charge दे रखाए उसने one column तो total charge दे रखाए तो formula क्या निकला था हमने कि q equal to होता है eme यह हमारा formula था अब इसमें हमें n की value find करनी है e हमें पता है e क्या होता है charge 1.6 into 10 minus 19 column और q हमें क्या दे रखाए total charge दे रखाए कि कितना है one column है तो q की value उड़ कर दो one equal to m की value हमें निकाल नहीं है into e की value होती है 1.6 into 10 minus 19 column तो इसमें अगर आपके कोई बिल मेरिकल होता है तो सबसे पहले आप उसको unit देखा करो कि दोनों साइड में same है या नहीं है या इसको हम convert करें या क्या करें तो हमें पता है कि यहां के उसरे क्या दे रखा है one column दे रखा है तो यह column में ठीक है हमें पता है कि charge e का 1.6 into 10 minus column होता है तो दोनों साइड क्या आगया column से column क्या हो जाएगा cut जाएगा और n की बेज़ुआ जाएगा क्योंकि n कोई number है number का कोई unit नहीं होता इसलिए तो दोनों से एक से cut गया न वो तो मतलब आपका जो question है सही जाता है अब इसके बाद इसको solve करना है n is equal to यहां से क्या आजाएगा यह 1.6 क्या करेगा इसके divide में आजाएगा और n यहां पे आजाएगा तो n equal to 1 by यह इसके नीचे आजाएगा तो 1.6 into 10 minus 19 यह आगया अब इसको solve कैसे करेंगे 10 minus 19 को अगर आप उपर लेके जाओगे तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा प्लस का तो 10 की उपर क्या आजाएगा प्लस का 19 और नीचे क्या पढ़ा है 1.6 पढ़ा है यहाँ से point को हटा दो यहाँ से तो उपर क्या लग जाता है एक के साथ 0 लग जाती है 10 आगया अब इसको solve कर लो 2.8.16 और 2.5.10 यहाँ से इतना आगया अब 5 में 8 का divide देना simple है नई simple तो आप क्या करो इसको simple करने के लिए 10 की power में क्या है 19 है इसको आप एक कम कर लो और 10 को multiply में लिख लो कि 10 की power 18 है और यहाँ पे मैंने 10 को एक बाहर निकाल लिया और यहाँ पे into में क्या है हमारे पास 5 है और नीचे हमारा क्या आगया 8 आ चुगा है कि यहाँ पे क्या है 10 की power 1 है तो यह 18 हो और यह क्या हो गया 19 हो गया तो मैंने इसको into में लिख लिया अब इसको solve करना simple कैसे होगा कि 2 चुगा 8 और 2 पांजा 10 यहाँ से क्या आगया 5 और आगया अब यह कितना हो गया 5 पांजा 25 हो गया अब 25 में 4 का divide देना simple है तो अब इसको minus divide दे दो 35 में 4 का दिया क्या आएगा 4 चेका 24 1.0 4 बोना 8 2 पॉइंट की बाद यहाँ पे 0 लगजाएगा और 4 पांजा 20 और यह total पुरा का पुरा गया तो यहाँ से इसकी value कितनी आगी है 6.25 यह तो हमारी किसकी है यह only इस वाले की value आगी है और इंटू में क्या पढ़ा है हमारा 10 की पावर 18 पढ़ा है तो यहां से 10 की पावर 18 आजाएगा अब ऐसे हैं है कि यहां पे column होता है तो column लेख तो N क्या है कि number है number का कोई unit नहीं होता तो वैसे भी मैंने क्या बोल दिये कि यह column में था और यह भी column में था तो दोनों equal में थे दोनों cut लाइगे column और column तो यह क्या आएगा बिना unit क्या आएगा तो यह हमारी क्या आगी value आगी यह आपके पास एक numerical भी आता है I hope so आपको सारा का सारा यह topic समझ में आया होगा Thank you